हेलो एवरीवन, मैं हूं भावना, आप सबकी टैरो कार्ड रीडर। आज हम चेकआउट करने वाले हैं आपके पार्टनर के evening thoughts and evening energies. लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड नोटिफिकेशन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आपको मेरे सारे न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। अगर ये वीडियो आपसे ज़रा भी रेजोनेट करता है या फिर ज़रा भी आपको मोटिवेट करता है सो इस रीडिंग को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है। ओके सो गाइज, ये जो रीडिंग होने वाला है ये जनरल TIMELESS COLLECTIVE READING होने वाला है। आपसे रेजोनेट कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है। जितना भी रेजोनेट करेगा आप रखिएगा, बाकी आप स्किप कर सकते हैं। ओके, अगर आपका नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन चल रहा है तो डेफिनेटली ये वीडियो आपके लिए ही है। एंड साथ में हम वीडियो के एंड में एंजल गाइडेंस ज़रूर देखेंगे आपके रिलेशनशिप के लिए कि एंजल्स आपको क्या गाइड करना चाहती है, एंजल्स आपको क्या बताना चाहती है रिलेशनशिप के लिए, कि आपका रिलेशनशिप कैसे होने वाला है, क्या होने वाला है, आगे चीज़ें कैसे रहने वाली है। एंजल्स की हम गाइडेंस ज़रूर देखेंगे, पर वो वीडियो के एंड में देखेंगे। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो देर ना करते हुए। तो चलिए देख लेते हैं। जब भी मैं, अ, कार्ड शफल करती हूँ, प्लीज़ आप अपने पार्टनर के बारे में सोचिएगा एंड डिवाइन से प्रेयर कीजिएगा कि इस रीडिंग में आपको एकदम एक्यूरेट गाइडेंस मिले, एकदम सही गाइडेंस आपको मिले। एंड डेफिनेटली ये वीडियो आप तक पहुंचा है, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं सो डिवाइन की तरफ से, एंजल्स की तरफ से कुछ ना कुछ मैसेज इसमें आपको ज़रूर मिलेगा आपके रिलेशनशिप के लिए, तभी ये वीडियो आपके पास आया है। आइए देखते हैं। Please divine angels, spirit guides मुझे गाइड कीजिए, मेरे एंजल्स मुझे गाइड कीजिए, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर के evening thoughts and evening energies क्या है, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर के evening thoughts and evening energies क्या है। ओके, सबसे पहले हमारे पास आया है फोर ऑफ सॉर्ट की एनर्जी, टेन ऑफ सॉर्ट्स की एनर्जी, फोर ऑफ कप की एनर्जी, क्वीन ऑफ सॉर्ट की एनर्जी, नाइट ऑफ वॉन्ड की एनर्जी, किंग ऑफ सॉर्ट की energy and bottom of the deck the hierophant. Okay, ठीक है। सो हम आपकी एनर्जीज भी यहाँ पे देख लेते हैं, हम आपकी एनर्जीज भी कार्ड निकाल लेते हैं कि आपकी एनर्जीज क्या है आपके पार्टनर के लिए। लेट्स सी, देखते हैं आपकी एनर्जीज क्या कहती हैं आपके पार्टनर के लिए। यहाँ पे एनर्जी आया हमारे पास nine of swords, three of swords, sorry nine of wand, three of swords, queen of swords, the Tower, Two of Pentacle, the Moon and bottom of the deck the Hierophant. Okay, ठीक है। सो, हम देखते हैं आपके PARTNER जिसके बारे में अभी आप सोच रहे हैं, Gemini, Libra, Aquarius, Pisces, Cancer, Scorpio and Aries, Leo, Sagittarius हो सकते हैं। अगर आपकी बात की जाए तो मुझे आपका Gemini, Libra, Aquarius and Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn, yes मुझे आपका ये दिखा है, स्ट्रांगली एनर्जी ये दिखा है मुझे। सो, आपके PARTNER की यहाँ पे एनर्जी या विद थॉट्स पहले उनकी बात करें। सो, यहाँ पे जो चीजें आ रही है ना, फोर ऑफ सोर्ड का कार्ड आया है। सबसे पहले कार्ड जो हमारे पास आया था फोर ऑफ सोर्ड का कार्ड आया था। इस कार्ड से ऐसा लग रहा है कि आपके PARTNER को नींद बिल्कुल भी नहीं आ रही है, वो सो नहीं पा रहे हैं, उनको ऐसे ऐसे थॉट्स आ रहे हैं आपके बारे में जिसके बारे में वो बार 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 सोच के उठ जाते हैं, सो नहीं पा रहे कहीं ना कहीं। एंड साथ में ये चीज भी दिख रही है कि वो आपसे को कुछ कहना चाह रहे हो, आपको कुछ बताना चाह रहे हो, वो आपसे माफी मांगना चाह रहे हो किसी गलती की। ऐसा लग रहा है कि उनको अंदर से उनकी जो लाइफ है, जो वो चल रही है, जो वो जी रहे हैं, कहीं ना कहीं आ, उसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं। उनको भी पता है कि आ, क्योंकि ये ना माफ़ी मांगने वाली एनर्जी आ रही है, सो डेफिनेटली आपके PARTNER ने आपके साथ कुछ ऐसा किया है जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा शर्मिंदा है, वो अपनी लाइफ में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, वो जी नहीं पा रहे हैं एंड आपसे वो माफ़ी मांगना चाहते हैं उस गलती की जो उन्होंने गलती की है। ठीक है, एक तो ये चीज़ आ रही है साथ में, एंड साथ में ये भी है कि लोग उनको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, बताने की कोशिश कर रहे हैं, बट वो ना सारी बातें कुछ ना कुछ सिक्रेटिव वो रख के बैठे हैं अपने पास, कुछ ना कुछ सीक्रेट ऐसा है जो वो किसी को बता नहीं रहे हैं, सिर्फ वो बात आपके एंड आपके PARTNER के बीच में है, ऐसा लग रहा है मुझे, ऐसी चीज़ें आ रही है। एंड यहाँ पे ना जो कार्ड्स की बात की जाए, यहाँ पे टेन ऑफ सॉर्ट का कार्ड आया हुआ है यहाँ पे। सो, यहाँ पे जो चीजें मुझे दिख रही है ना, डेफिनेटली आपके PARTNER ने आपको बहुत बड़ा धोखा दिया है। यहाँ पे, यहाँ पे जो चीज आ रही है, बहुत बड़ा धोखा दिया है आपके PARTNER ने, एकदम आपको तोड़ के रख दिया, या फिर ये बोलो पीठ में खंजर घोंपने वाला, जैसे कि ये पर्सन है उसकी पीठ पे टेन शॉट्स हैं, ऐसा कुछ एनर्जी दिख रहा है कि उन्होंने आपके साथ कुछ ऐसा किया कि उन्होंने आपके पीठ में खंजर घोंप दिया, ऐसी वाली चीजें मुझे यहाँ पे दिख रही है।
एंड साथ में ना ये भी आ रहा है कि आपके पार्टनर कहीं ना कहीं आपको कुछ बताना चाहते हैं, कुछ आपसे बात करना चाहते हैं, जो उन्होंने खो दिया है। उनको पता है कि उन्होंने क्या खोया है, ठीक है? एंड वो उस चीज़ को वापस पाने की तलाश में है कहीं ना कहीं। एंड आपको वो ऑफ़र करना चाह रहे हैं या फिर आपको अपनी बातें बताना चाह रहे हैं, आपसे शेयर करना चाह रहे हैं, बट स्टिल आप लोगों की जो एनर्जी दिख रही है ना, आप उस मोमेंट को भूल नहीं पा रहे हैं बिल्कुल भी। क्यों? क्योंकि आपका एनर्जी ऐसा लग रहा है कि आ, उन्होंने आपका पूरा दिल तोड़ के रख दिया एकदम से, आपको कहीं का नहीं छोड़ा, या फिर ऐसे बोल सकते हैं कि आपकी लाइफ में ऐसा टावर मोमेंट आया जो आपने सोचा ही नहीं था कि आपकी लाइफ में ऐसा कुछ हो सकता है। ऐसा टावर मोमेंट उन्होंने क्रिएट कर दिया कि आप बिल्कुल दिल से टूट गए एंड जो आप जी रहे थे आप कहीं ना कहीं जीना ही भूल गए। एंड उसी इस सिचुएशन के आने के बाद आप बहुत ज़्यादा एक स्ट्रॉन्ग पर्सन बन गए, आपके अंदर स्ट्रेंथ बहुत आ गई, आपको डिसीजंस लेने का एक एक नया तरीका मिला, या फिर बोल सकते हैं कि आप आपके डिसीजंस में आपको क्लियरिटी मिली, लोगों की पहचान करने में कि लोगों को कैसे पहचाना जाता है, आप थोड़े से स्ट्रांग हो गए इस चीज़ के बाद। एंड आपको कहीं ना कहीं ये जो मुझे इश्यूज लग रहे हैं जो आप दोनों के बीच में हुए रह सकते हैं, वो आपके किसी पास्ट इश्यूज रह सकते हैं, या फिर या फिर ये भी हो सकता है कि आपका रिलेशनशिप कुछ टाइम तक बहुत अच्छा चला, बट उसके बाद में आ, आपके पार्टनर ने उस रिलेशनशिप में बाउंड्रीज क्रिएट कर दी कि ऐसा नहीं होगा, वैसा नहीं होगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, किसी भी तरीके की बाउंड्रीज हो सकती हैं। कोई आ, यहाँ पे मुझे कास्ट इश्यूज लग रहे हैं, कुछ भी कास्ट इश्यूज रह सकते हैं, रिलीजन्स इशू रह सकते हैं, कुछ ऐसा रह सकता है जो चीज़ें मुझे दिख रही हैं यहाँ पे, ठीक है। एंड साथ में आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूज कर दिया उन्होंने। आप एक टाइम पे ऐसा भी आया था कि आप कहीं ना कहीं डिप्रेशन में चले गए थे, एंजाइटी मोड पे चले गए थे एंड आपको चीज़ें समझ नहीं आ रही थी कि क्या करना है क्या नहीं करना है, बहुत ज़्यादा आप कंफ्यूज हो गए थे। आपके अंदर क्लियरिटी तो आई है बट उतनी भी नहीं आई है। आप अभी भी स्टिल देख रहे हैं, आप अपने आसपास, आप थोड़ा बहुत ज़्यादा ध्यान ध्यान से चल रहे हैं अपनी लाइफ में आगे। एंड आप किसी तलाश में हैं अभी भी, या फिर सही पार्टनर की तलाश में बोल सकते हैं, या फिर सही लाइफ की पाथ, सही लाइफ का पाथ क्या है उसकी तलाश में है आप कहीं ना कहीं, क्योंकि आपने इतना बुरा एक्सपीरियंस किया है ना जो आपने कभी सोचा नहीं था, जो आपके पार्टनर ने आपको दिया, ठीक है। एंड यहाँ पे जो है ना आपके पार्टनर ने जो भी कुछ किया आपके साथ, वो कहीं ना कहीं अंदर से बहुत शर्मिंदा है, आपको ऑफर भी करना चाहते हैं, आपके बारे में सोच भी रहे हैं कि वो कैसे आपसे बात करे, बट स्टिल आपके पार्टनर में ना मुझे काफ़ी ईगोइस्ट वाली पर्सनालिटी दिख रही है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे कार्ड की बात की जाए तो यहाँ पे क्वीन ऑफ सॉर्ट का कार्ड आया हमारे पास, क्वीन ऑफ वॉन्ड का कार्ड आया हमारे पास, किंग ऑफ सॉर्ट का कार्ड आया है यहाँ पे। तीनों ही जो कार्ड आए हैं ना हमारे पास, किंग एंड क्वीन के कार्ड, अथॉरिटी के कार्ड आए हैं। ऐसा लग रहा है कि उनको और या तो वो बहुत बड़ी पोस्ट पे हो सकते हैं या फिर एक रिच पर्सन हो सकते हैं, उनको मनी रिलेटेड कोई इशू नहीं है एंड बहुत वेल्दी फैमिली से बिलोंग करते हो सकते हैं, ऐसा हो सकता है। सो उनके अंदर बहुत ज़्यादा किसी तरीके का प्राउड या फिर किसी तरीके का ईगो मुझे दिख रहा है कि उस ईगो की वजह से वो हो सकता है कि आपसे बात नहीं कर पा रहे हो, आपको अपनी चीज़ें शेयर नहीं कर पा रहे हो, बट रियलिटी तो यही है कि वो अंदर अंदर घुट रहे हैं और अंदर ही अंदर वो आपसे माफ़ी मांग रहे हैं। एंड I am sure कि आपको भी वो चीज़ फील हो रही होगी क्योंकि वो आपके बारे में इतना सोच रहे हैं। सो आपको भी उनके आसपास अ, उनका नेम दिख रहा होगा या फिर उनसे जुड़ी हुई बातें दिख रही होंगी, जुड़े हुए लोग दिख रहे होंगे या फिर जुड़ी हुई प्लेसेस दिख रहे होंगे डेफिनेटली ज़रूर, क्योंकि वो आपको इस तरीके से अंदर ही अंदर अ, पुकार रहे हैं, बोल रहे हैं, बट वो अपने ईगो की वजह से कुछ बोल नहीं पा रहे हैं। एंड साथ में आपके पार्टनर के ऊपर किसी तरीके का कोई इन्फ्लुएंस हो सकता है कि हाँ अ, किसी पर्सन ने उनको रोक रखा हो, जैसे कि कोई फैमिली फैमिली ने उनको रो, रोक रखा हो, ऐसा भी दिख रहा है। साथ में रिलीजन्स का मुझे यहाँ पे इशू लग रहा है, कास्ट का मुझे यहाँ पे प्रॉब्लम लग रहा है, तो उनको कहीं ना कहीं उनके सबकॉन्शियस माइंड ने उन, उनको रोक रखा है कि उनको पता है कि उनके और आपके बीच में चीज़ें आगे नहीं बढ़नी है, इस वजह से मे बी वो आपके लिए एफर्ट नहीं कर रहे हैं। ऐसी चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही है। बट यहाँ पे द हेरोफेंट का कार्ड आया हुआ है यहाँ पे, एंड इसमें ना ये भी चीज़ें मुझे दिख रही है कि आपके पार्टनर आपको मांग ज़रूर रहे हैं, जिस भी वो गॉड को मानते हैं या फिर जो भी उनका इष्ट देव रहा होगा, उनसे वो प्रेयर ज़रूर कर रहे हैं आपके लिए, भले ही वो आपके सामने बहुत ज़्यादा ईगोइस्ट शो हो रहे हैं या फिर आपको ऐसा लग रहा हो, बट आप आपका जो एनर्जी की बात देखी जाए, क्योंकि आपके साथ तो उन्होंने इतना बुरा किया कि आपने कभी सोचा भी नहीं था, सो स्टिल आप तो उनको कभी माफ़ करोगे नहीं। एंड यहाँ पे मुझे दिख रहा है क्योंकि आपके पार्टनर को भी कहीं ना कहीं पता है कि आप उनको माफ़ नहीं करने वाले हो, इस वजह से वो सामने से आके माफ़ी ही नहीं मांग रहा है, क्योंकि वो माफ़ी भी मांगेंगे तो किस मुंह से मांगेंगे, क्योंकि उन्होंने आपके साथ इतना बुरा किया। क्योंकि आपकी एनर्जी में जो कार्ड्स आ रहे हैं सारे आप देख सकते हो कि सब नेगेटिव कार्ड्स आए हैं आपकी एनर्जी में। उन्होंने आपको इतना लो फील करा दिया, इतना आपको तोड़ के रख दिया कि आपकी लाइफ अभी चेंज हो गई, आपकी लाइफ का पाथ चेंज हो गया है। सो इतना करने के बाद आप किसी को माफ़ तो नहीं करोगे एंड डेफिनेटली आप उनको अपनी लाइफ में वापस नहीं चाहते हो। कहीं ना कहीं ये चीज़ मुझे आपके लिए दिख रही है, क्योंकि आप एक ना नई तलाश में मुझे जाते हुए दिख रहे हो, नई खोज में मुझे यहाँ पे जाते हुए दिख रहे हो आप लोग। आपके पार्टनर जरूर स्टिक है, क्योंकि स्टक है वहीं पे, क्योंकि उनका कर्मा इस तरीके से है कि जो उन्होंने कर्म किया, उनका कर्मा उनको आगे बढ़ने नहीं देता। उनका कर्मा जो उन्होंने किया आपके साथ, वो पहले भुगतेंगे, उसके बाद वो आगे बढ़ेंगे। मुझे ऐसी चीज़ें यहाँ पे दिख रही है आप दोनों की एनर्जीज में, ठीक है। सो हम एंजल्स की गाइडेंस ज़रूर ले लेते हैं कि एंजल्स क्या गाइड कर रही हैं आपके रिलेशनशिप में, क्या वो आपको कहना चाह रही हैं, क्या वो बताना चाह रही हैं। अगर आपके माइंड में एंजल्स से कुछ भी क्वेश्चन हो तो आप अभी पूछ लो।
आपको टेन सेकेंड का टाइम आपको मिलेगा या फिर वीडियो आप पॉज भी कर सकते हो। एंड एंजल्स से वो आप पूछ लो जो भी आपका क्वेश्चन है, सो डेफिनेटली यहाँ पे आपको आंसर मिलने वाला है एंजल की तरफ से। एंड मैं भी एंजल से यही प्रेयर कर रही हूँ कि एंजल्स जो भी मेरे व्यूअर्स का क्वेश्चन है, जो भी वो अभी पूछ रहे हैं, प्लीज़ उसका आंसर कीजिएगा। प्लीज़ एंजल्स मेरे व्यूअर्स को गाइड करो, मेरे व्यूअर्स के क्वेश्चंस के आंसर दो। एंजल्स जो भी उनका क्वेश्चन है, जो भी वो अभी पूछ रहे हैं, आप प्लीज़ गाइड करो, उनको बताओ। लेट्स सी क्या बता रहे हैं angels. Forgiveness, if you believe, perfect time, and bottom of the deck it's up to you. Okay, so my lovely viewers, सबसे पहले एंजल्स आपको कह रहे हैं फॉरगिव करो, रिलीज करो एनर्जी को। इतना बर्डन लेके आप बैठे हो ना, इतने बर्डन में आप आगे कैसे बढ़ोगे, है ना। सो, इतना बर्डन आपके आसपास हो गया, आपकी ऑरा में इतनी नेगेटिविटी हो गई, आपको क्लींजिंग की ज़रूरत है। और वो ऑरा की क्लींजिंग कैसे होगी? जब आप उस इंसान को फॉरगिव कर दोगे, माफ़ कर दोगे। माफ़ करो, छोड़ो, जाने दो, रिलीज करो, तभी ही आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ पाओगे, बहुत अच्छा कर पाओगे अपनी लाइफ में, ठीक है। एंड यहाँ पे जो एंजल्स आपको बता रही हैं, क्योंकि आपने हो सकता है कि कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन पूछा हो एंजल से कि एंजल्स अब मैं क्या करूँ, मुझे नेक्स्ट क्या करना है, तो उसके लिए एंजल्स आपको फॉरगिवनेस की प्रैक्टिस बता रहे हैं कि डेली उठ के फॉरगिवनेस करो, ठीक है। एंड यहाँ पे जो दूसरा मैसेज आ रहा है एंजल्स की तरफ से, इफ यू बिलीव, ओके, यहाँ पे एंजल्स आपको बता रहे हैं, मैसेज दे रहे हैं कि जो भी आपका बिलीव है, जैसा आपको लगता है कि आ, मुझे ये करना है, मुझे ऐसे आगे बढ़ना है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे ऐसे मेरे व्यूअर्स हो सकते हैं कि जिनका ये क्वेश्चन हो एंजल से कि एंजल्स अब हमको हमको आगे क्या बढ़ना है, हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए, हम उस दर्द से तो निकल गए हैं बट हमको आगे क्या करना है, उसके लिए एंजल्स आपको कह रहे हैं जो आप करना चाह रहे हो, जो आपका इंटेंशनली मन है करने का, वो आप करो, ठीक है। एंड यहाँ पे जो चीज़ आ रही है, मुझे यहाँ पे परफेक्ट टाइम आ रहा है, इसका मतलब ये है कि आपके लिए बहुत परफेक्ट टाइम है अपनी लाइफ चेंज करने का, एक न्यू बिगनिंग करने का, एक नई शुरुआत करने का, क्योंकि साथ में जो ओवरऑल एनर्जी आई है ना, इट्स अप टू यू आई है एंजल्स की तरफ से। क्यों सारी चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करती हैं। यहाँ पे एंजल्स ने सब कुछ आपके ऊपर छोड़ दिया है, वो सिर्फ आपका साथ दे रही हैं। आप जिस भी डायरेक्शन में जाओ, आप जो भी पाथ सुनो चुनो, एंड वो पाथ जो है वो एकदम प्योर होना चाहिए, उसमें आपकी वो हेल्प करेंगे डेफिनेटली, क्योंकि ये परफेक्ट टाइम है आपके लिए अपनी लाइफ में आगे बढ़ने का, ठीक है। सो ये था आज का रीडिंग। आपको रीडिंग अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे, हर हर गंगे, बाय बाय।